हेलो फ्रेशर्स, तो ऐसा है कि अगर आप कंटेंट राइटर बन चुके हैं या आप अपनी services as a content writer देने जा रहे हैं तो आपको WordPress के एडिटर के अंदर भी कंटेंट को लिख के पब्लिश करना आना चाहिए, क्योंकि जो भी बंदा आपसे कंटेंट लिखवा रहा होगा वो या तो वो आपसे एम एस वर्ड की फ़ाइल में लेगा या वो आपसे कहेगा कि आप WordPress के एडिटर के अंदर उस कंटेंट को लिखिए, एडिट कीजिए और पब्लिश कीजिए। तो इस वीडियो के अंदर WordPress के एडिटर में साइन इन करने से लेके आपके कंटेंट को पब्लिश करने तक का सारा डाटा मौजूद है। एक और बात, आप ज़िंदगी के किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, आप डॉक्टर हैं, आप कुछ भी हैं, आप इंजीनियर हैं, आप एक ट्रैवलर हैं या आप कोई भी और ज़िंदगी के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं तो आप कंटेंट लिख सकते हैं। आपका कंटेंट उस चीज़ से रिलेटेड वेबसाइट वाला ख़रीदेगा। तो आए इस वीडियो को देखते हैं और सबसे पहले ये अंडरस्टैंड करते हैं कि WordPress में अगर लिख के हमें सबमिट करवाना है तो वो कैसे करेंगे। शायद ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए, इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप कंप्लीटली अंडरस्टैंड कर सकें कि WordPress के ऊपर कंटेंट को कैसे लिखा जा सकता है। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो भी बंदा आपसे कंटेंट लिखवाएगा वो वेबसाइट का एडमिनिस्ट्रेटर हो सकता है या वेबसाइट का आईटी कंसल्टेंट हो सकता है। वो आपको एक यूज़र नेम या ईमेल पासवर्ड देगा, ईमेल एड्रेस देगा और उसके साथ एक पासवर्ड देगा जिसको आप वर्ड और एक लिंक भी देगा जिस लिंक पे आप क्लिक करके इस तरह के एक इंटरफेस के ऊपर पहुँचेंगे। इस इंटरफेस पे आपको यहाँ पर अपना यूज़र नेम या ईमेल एड्रेस सिंपल एंटर करना है और उसके बाद आपके क्रेडेंशियल्स यानी कि आपका जो पासवर्ड है उसको आप सिक्योर रखें हमेशा, वो आपको एक पासवर्ड भी अलॉट करेगा, वो आपने यहाँ पर एंटर कर देना है। तो मैं अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड देने के बाद वेबसाइट में एंटर हो चुका हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो आपको पैनल शो होगा वो ये वाला पैनल शो होगा, इसको कंट्रोल पैनल ऑफ वेबसाइट कहते हैं। आपको ऑथर अकाउंट मिलेगा। ऑथर अकाउंट के अंदर जो चीज़ें शो होती हैं वो ये गिवन है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको डैशबोर्ड शो होगा। डैशबोर्ड के अंदर ये चीज़ें हैं जिनको आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं स्क्रीन ऑप्शंस में जाके। सपोज़ मैं इसमें से एक्टिविटीज़ योस्ट से रिलेटेड चीज़ें, क्विक ड्राफ्ट को ख़त्म करना चाहता हूँ या सिर्फ WordPress की मैं इवेंट्स और न्यूज़ की डिटेल रखना चाहता हूँ तो वही सिर्फ यहाँ पर मौजूद रहेगी। इसके बाद मैं जा सकता हूँ पोस्ट के ऊपर। यहाँ पर ऑल दी पोस्ट, जितनी भी पोस्ट उस वेबसाइट के ऊपर हैं वो सारी की सारी मौजूद होंगी। उनमें से सिर्फ मैं अपनी पोस्ट्स को, जो पोस्ट्स मेरी हैं सिर्फ उनको मैं जाके एडिट कर सकता हूँ, बाकी किसी की पोस्ट को मैं एडिट नहीं कर सकता। मैं सिर्फ अपनी पोस्ट को एडिट कर सकता हूँ या उसमें कोई चेंज कर सकता हूँ। सपोज दैट आपने कुछ लिखा, कुछ अरसे के बाद आपको पता लगा कि जो आपने चीज़ लिखी थी वो फैक्ट ये नहीं ये है, तो आप उस फैक्ट को चेंज करने के लिए या अपने किसी भी प्रीवियस आर्टिकल को अपडेट करने के लिए अपनी पोस्ट को दोबारा से एडिट कर सकते हैं। अगर आप न्यू पोस्ट ऐड करना चाहते हैं तो वो यहाँ ऐड न्यू से होगी। ये कमेंट्स दिए हुए हैं, ये मीडिया है जिसका मैं आपको बाद में बताता हूँ कि इससे कैसे काम लेना है। ये आपकी पर्सनल प्रोफाइल है जिसको आप अपडेट कर सकते हैं। पर्सनल प्रोफाइल को अपडेट करने के ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, वो सेपरेट वीडियो का लिंक भी मैं दूंगा और आप लोगों से उसको शेयर भी करूंगा। यहाँ पर आप अपनी पर्सनल प्रोफाइल को सेट कर सकते हैं जो ऑथर्स के अकाउंट के अंदर शो होती है कि इस ऑथर की क्या डिटेल है उसके बारे में वो सारा कुछ इस प्रोफाइल के अंदर आता है। तो स्टार्ट करते हैं। ये टूल्स हैं, फ़िलहाल टूल्स के साथ अगर हम छेड़खानी ना करें तो बेटर है, लेकिन टूल्स में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें अलाउ करता है एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ द वेबसाइट, वही चीज़ें सिर्फ यहाँ पर शो होती हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जाएंगे पोस्ट के ऊपर, यहाँ से ऐड न्यू पोस्ट के ऊपर, क्योंकि हम एक नई पोस्ट ऐड करने जा रहे हैं तो हम ऐड न्यू पोस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। तो first of all add new post के अंदर हमें अपनी पोस्ट का टाइटल देना है, ठीक है। जिस भी चीज़ के बारे में हम लिख रहे हैं हमें उसका टाइटल यहाँ पर देना है। तो मैं यहाँ पर उसका टाइटल दूंगा, suppose I want to write new heading, तो ये मेरी न्यू एक हेडिंग आ गई, ये मेरा टाइटल बनेगा उस पोस्ट का। तो अगर मैं इसको प्रीव्यू करना चाहूँगा ये मुझे पोस्ट में शो कैसे होगा, तो मैं यहाँ से प्रीव्यू के बटन के ऊपर क्लिक करूँगा। ये देखिए अभी I want to write a new heading सिर्फ यहाँ पर ऐसे सिंपल मुझे शो होगा। <clears throat> और ये वो राइटर डिटेल है, यहाँ पर कंटेंट गाइड, ये मेरा राइटर नेम है, ये यहाँ पर शो होगा। और मोर फ्रॉम ऑथर यानी कि जो भी मुझसे रिलेटेड और आर्टिकल्स होंगे वो भी नीचे शो होंगे। ऐसा इसलिए होगा ताकि आपके इंगेजमेंट यूज़र्स के साथ बढ़ सके। इसके बाद अगर मैं कोई भी चीज़ यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ तो उसको मैं यहाँ पर ऐसे ऐड करूँगा। सपोज that ये है हेडिंग वन और मैं हेडिंग टू को भी ऐड करना चाहता हूँ। अच्छा, अब हेडिंग वन और हेडिंग टू को ऐड क्यों करना है? याद रखें आपका article हेडिंग्स के अंदर डिवाइड होना चाहिए ताकि गूगल को अंडरस्टैंड, जब गूगल क्रॉल करता है, गूगल सर्च इंजन क्रॉल करता हुआ आएगा तो आपकी हेडिंग्स को देख के उसको लगेगा कि इसके पास इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन ज़्यादा है। सपोज 2022 में कतर के अंदर वर्ल्ड, एक वर्ल्ड कप हो रहा है, उस वर्ल्ड कप से रिलेटेड जितनी भी हमारे पास इन्फॉर्मेशन होगी, अगर हम उस इन्फॉर्मेशन को प्रॉपर तरीके से यहाँ पर लिखेंगे तो वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हमें अच्छे तरीके से शो होगी। हमें शो होने के अलावा वो गूगल को भी उस साइट पर क्रॉलर जो है गूगल का, उसको भी वो इन्फॉर्मेशन जो है वो पिक करने में आसानी होगी। तो यहाँ पर हेडिंग वन को अगर मैं हेड, इसको हेडिंग वन को हेडिंग वन बनाना चाहता हूँ तो सिंपल हेडिंग वन मैं इसको क्लिक करूँगा और बाद में मैं इसको पैराग्राफ के फॉर्म में ले जाके अपना जो article है उसको स्टार्ट कर सकता हूँ। आपके article में इंट्रोडक्शन लाजमी होना चाहिए। जो इंट्रोडक्शन का पार्ट है ये तीन चार लाइनों के ऊपर मुश्तमिल हो सकता है। इस इंट्रोडक्शन के पार्ट के अंदर जो आपकी हेडिंग है आपने इसको एक बार कम अज़ कम और दो तीन बार इसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना है। इस हेडिंग को यहाँ पर लाजमी यूज़ कीजिए आप अपने इंट्रोडक्शन के पार्ट के अंदर। उसके बाद आपकी जो हेडिंग टू है ये आपकी हेडिंग टू किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो सकती है। सपोज़ मैं अपने इसी वेबसाइट का कोई एक न्यू लिखा हुआ article खोलता हूँ, why you must visit Maldives once, ये हमारे एक राइटर का लिखा हुआ article है। मैं इसको खोल के आपको अंडरस्टैंड करवाता हूँ, ठीक है। अब ये देखिए, इतना ये है हमारी हेडिंग वन, ये है हमारा इंट्रोडक्शन का पार्ट और उसके बाद ये हेडिंग टू है, ठीक है। अ, हमारे राइटर ने इसको बड़ी खूबसूरती के साथ हेडिंग्स के अंदर डिवाइड किया है और इमेजेस का यूज़ किया है ताकि जो पढ़ने वाला है उसकी इंगेजमेंट का लेवल बना रह सके, ठीक है। तो इसी तरह आपने भी इमेजेस को यूज़ करना है। Article में इमेज कैसे आती है वो मैं अभी आपको आगे बताता हूँ। <clears throat> लेटर ऑन जब आप इसको ये लिख लेंगे, इसके बाद आपने ये लिखने के बाद यहाँ पे इंट्रोडक्शन का पार्ट, उसके बाद हेडिंग टू और उसके बाद मैं सपोज हेडिंग टू के बाद एक इमेज लगाना चाह रहा हूँ तो मैं सिंपल ऐड मीडिया पे जाऊँगा, यहाँ से सिलेक्ट फाइल करूँगा। यहाँ पे दो चीज़ें हैं ऐड मीडिया में। सबसे पहले तो अंडरस्टैंड करें कि यहाँ पर एक मीडिया लाइब्रेरी है। मीडिया लाइब्रेरी से मुराद वो सारी की सारी इमेजेस जो ऑलरेडी वेबसाइट के अकाउंट में पड़ी हैं, वेबसाइट की गैलरी के अंदर ये सारी की सारी इमेजेस पड़ी हैं। या तो मैं यहाँ से कोई इमेज पिक कर लूँगा, ठीक है, या मैं अपलोड करूँगा न्यू फाइल डिज़ायर्ड।
जो मुझे फाइल चाहिए मैं उसको यहाँ से अपलोड कर सकता हूँ। सपोज दैट मैं ऑलरेडी पड़ी हुई किसी भी इमेज को यूज़ करूँगा, इस इमेज को मैं यूज़ करने जा रहा हूँ, इसको मैं इंसर्ट टू दी पोस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ये इमेज आ गई। अब इस इमेज की भी मैं सेटिंग कर सकता हूँ, मिडल में left align, right align and इसको एडिट में जाके मैं इस इमेज का अल्टरनेटिव टेक्स्ट, अल्टरनेटिव टेक्स्ट हम तब देते हैं जब हमारी इमेज सपोज अपलोड ना हो तो इसकी जगह पर वहाँ पर क्या शो हो। अपलोड ना होने की मल्टी रीजंस हो सकती हैं, उनमें से एक रीज़न इसकी ये भी हो सकती है कि किस जो भी आपका article पढ़ रहा है उसकी इंटरनेट स्पीड स्लो है, वो टेक्स्ट प्रोसेस होकर उसको शो हो गया लेकिन इमेज अभी प्रोसेसिंग के अंदर मौजूद है इसलिए शो नहीं हुई, तो उसको अल्टरनेटिव टेक्स्ट नज़र आना चाहिए। और ये जो कैप्शन है ये इमेज के नीचे आपको शो होगा। कैप्शन और डिस्क्रिप्शन जो है ये इमेज के नीचे, डिस्क्रिप्शन जो है वो इमेज के नीचे आपको शो होती है। कैप्शन जब आप इमेज के ऊपर भी लेके जाएँ तो आपको शो होगा, ठीक है। आप यहाँ से अपनी इमेज के साइज़ को रिसाइज़ कर सकते हैं, थंबनेल बना सकते हैं, कस्टम साइज़ इसका कोई भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन कोशिश कीजिए इसको डिफ़ॉल्ट रहने दें। ये यहाँ से सिंपल अपडेट, ये आपकी इमेज की सेटिंग आ गई। <clears throat> अब मैंने आपसे कहा था कि आप article लिखेंगे जब, तो article लिखते हुए आपको दो चार चीज़ों का ख्याल रखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ख्याल रखना है इसके परमालिंक का। ये वो परमालिंक है जो यहाँ पर शो होगा। सपोज़ यहाँ पर परमालिंक शो हो रहा है ये वाला हब डेली डॉट नेट, ये मेरी वेबसाइट का नाम, ट्रैवल मेरी कैटेगरी, और ये why you must visit Maldives once, ये परमालिंक। आपका परमालिंक यहाँ पर क्या बन सकता है, ये देखिए मेरा यहाँ पर परमालिंक ये बना हुआ है, अनकैटेगराइज्ड है क्योंकि अभी तक मैंने इसको कैटेगरी कोई भी अलॉट नहीं की है। कैटेगरी इसको कैसे मैं अलॉट कर सकता हूँ, वो आप राइट साइड पे आएँ और नीचे जाएँ। ये मेरी सारी की सारी वो कैटेगरीज हैं जो एडमिनिस्ट्रेटर ने ऑलरेडी ऐड की हुई हैं। अगर तो मेरी कैटेगरी इनमें से कोई एक बनती है तो मैं इनमें से अपनी कैटेगरी उठा लूँगा, वरना मैं एडमिनिस्ट्रेटर से रिक्वेस्ट करूँगा कि भाई मैं इस कैटेगरी में लिखना चाह रहा हूँ, काइंडली ऐड दैट कैटेगरी। तो सपोज दैट कि मैं यहाँ से कॉमर्स में लिखना चाह रहा हूँ और कॉमर्स के अंदर बिजनेस एनवायरनमेंट में लिखना चाह रहा हूँ, ठीक है, तो ये मेरी कैटेगरी आ गई। अब कैटेगरी भी सिलेक्ट हो गई तो यहाँ पर मेरा ये जो है कैटेगरी की जगह पर ये चीज़ आ जाएगी, ठीक है। तो उसके बाद मुझे क्या करना है, मुझे अपना article यहाँ पर कम्प्लीटली लिखना है। article को लिखते हुए मुझे जिन चीज़ों का ख्याल रखना है वो ये है कि जो मेरा मेन आइटम है वो ये है, ये जो मेरा मेन article की हेडिंग है वो ये है। इस article की हेडिंग से रिलेटेड डाटा यहाँ पर मैक्सिमम मौजूद होना चाहिए। प्लेजरिज्म से अवॉइड करना है आपने और कोशिश करनी है कि प्लेज को अवॉइड करते हुए इस चीज़ को आप रिपीटेडली, लेकिन इतनी बार भी नहीं कि वो स्टफिंग लगे, ठीक है, इस चीज़ को आप रिपीटेडली यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अब आपने article लिख लिया <clears throat> तो आप ये SEO की प्लगइन है, इस प्लगइन को कैसे यूज़ करना है इसकी वीडियो का लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ। एक प्रॉपर सेपरेट वीडियो बनी पड़ी है जिसके अंदर SEO के प्लगइन के बारे में इन डिटेल बातें बताई हुई हैं, ठीक है। तो ये मेरी पोस्ट की सेटिंग्स के अंदर SEO की प्लगइन भी आ गई।
ठीक है, ये मेरी SEO की प्लगइन साइड पे पड़ी है, मैं इसको यहाँ ले आता हूँ और पोस्ट की सेटिंग को मैं यहाँ से उठा के फ़िलहाल यहाँ लेके जा रहा हूँ। ठीक है, तो ये मेरी SEO की प्लगइन आ गई। तो अब मुझे फटाफट करना क्या है, मुझे article लिखने के बाद अपनी योस्ट की प्लगइन को सेटिस्फाई करना है। योस्ट की प्लगइन जब तक ये रीडेबिलिटी और SEO के आइटम्स जो हैं जब तक बेस्ट नहीं रहेंगी, जैसे ये देखें ये सारे पॉइंट्स मुझे ग्रीन करने हैं, ये सारे point one by one green होंगे। इन पॉइंट्स को पढ़ें और उसके अकॉर्डिंगली अपने article को चेंज करने की कोशिश करें। और ये SEO से रिलेटेड पॉइंट्स हैं, ये आपका डेस्कटॉप पर रिजल्ट ऐसा शो होगा और आपका मोबाइल के ऊपर रिजल्ट ऐसा शो होगा। ठीक है, SEO का एनालिसिस अगर आप देखें तो आपने आउटबाउंड लिंक को बनाना है। आउटबाउंड लिंक को कैसे बनाते हैं, ये होता है आपकी वेबसाइट से किसी और वेबसाइट पर जाने के लिए लिंक। तो इसकी उस वीडियो को आप तसल्ली से देखें SEO की। अभी हमारा फ़िलहाल मकसद सिर्फ ये है कि इस इंटरफेस को अंडरस्टैंड करना है कि अगर हम यहाँ पर कुछ लिखना चाह रहे हैं एडिटर के अंदर तो हम कैसे लिखेंगे। तो SEO के प्लगइन से रिलेटेड जो सेपरेट वीडियोस का मैं लिंक नीचे दे रहा हूँ, उस वीडियो को आपने तसल्ली से बैठ के पूरा देखना है, फिर आपको अंडरस्टैंड होगा कि SEO के प्लगइन काम कैसे करती है योस्ट। और दूसरी बात यह कि प्लगइन अगर आप योस्ट के अकॉर्डिंगली SEO नहीं करेंगे तो यकीन माने आपका article लिखा हुआ भी किसी काम का नहीं होगा। उसकी रीज़न ये है कि आपका जो सर्च इंजन है गूगल, उसको आपका article मिलेगा ही नहीं। तो योस्ट की प्लगइन जो है ये किस्म का हमारे पास ये हमें एक चेक लिस्ट प्रोवाइड करती है, जो आपका article अपलोड होने से पहले वो चेक लिस्ट ये योस्ट की प्लगइन ऑटोमेटिकली चेक करती है और उसके बाद आपको अलाउ करती है कि आपका article रेडी टू पब्लिश है। ठीक है, तो योस्ट की प्लगइन के ये सारे पॉइंट्स ग्रीन होना ज़रूरी हैं और इसका ये SEO के पॉइंट्स हैं, इसके रीडेबिलिटी के पॉइंट्स भी ग्रीन होना ज़रूरी हैं, जिसमें से कुछ रीडेबिलिटी के पॉइंट्स ग्रीन हो चुके हैं। जो चीज़ें उसे रिक्वायर्ड थी वो मैं यहाँ पर कर चुका हूँ या डाल चुका हूँ। उसे हेडिंग वन रिक्वायर्ड थी वो मैं दे चुका हूँ, या इसको हेडिंग टू बनाना है वो और इम्प्रूव हो जाएगी। योस्ट की प्लगइन जो है वो सेटल्ड है या नहीं है, इसके बारे में आप ये देखिए। <clears throat> ये रीडेबिलिटी इसकी ऑरेंज है, जब तक ये ग्रीन नहीं होगी इट मीन्स कि इसकी रीडेबिलिटी आपके article की गुड नहीं है। और जब तक आपकी SEO से रिलेटेड डाटा ग्रीन नहीं हो जाता इट्स मीन कि आपका article इस काबिल ही नहीं कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में आ सके और वो सर्च इंजन को मिल सके। बाकी अब आते हैं हम इसकी बाकी एक्सप्लोरेशन की तरफ। ये हमारा टॉगल बटन है और ये हमारी वो सारे के सारे टूल्स हैं जो हमें अवेलेबल हैं इसके एडिटर के अंदर, WordPress के, के क्लासिक एडिटर के अंदर। When I am talking about classic editor it means कि कोई और एडिटर भी होगा, तो WordPress का एक और एडिटर ब्लॉक एडिटर भी है जिसके ऊपर मैं जल्दी एक वीडियो बना के अपलोड कर रहा हूँ। और उस WordPress के ब्लॉक एडिटर की वीडियो भी आप लाजमी देखिएगा, क्योंकि कुछ वेबसाइट्स ऐसी हैं जो क्लासिक एडिटर को यूज़ नहीं करती हैं, वो ब्लॉक एडिटर को यूज़ करती हैं। तो यहाँ पर अगर मैं कुछ भी देना चाह रहा हूँ, जैसे मैं इसी अगर इसको कंट्रोल सी करके यहाँ पर कंट्रोल वी करूँ, याद रखें इसके अंदर सारे शॉर्टकट्स वही चलेंगे जो आपके एम एस वर्ड के अंदर चलते हैं। तो मैं इसको यहाँ कर रहा हूँ और इसको मैं एक बुलेटेड लिस्ट बनाना चाह रहा हूँ। तो ये देखिए ये बुलेटेड लिस्ट बन गई और इसको मैं बोल्ड कर रहा हूँ और साथ इटैलिक कर रहा हूँ। ठीक है, तो इसको मैं left line, right, right centre line या राइट लाइन भी कर सकता हूँ, बिल्कुल वैसे ही जैसे मैं WordPress के अंदर, सॉरी एम एस वर्ड के अंदर अपनी चीज़ों को कर सकता हूँ। ये अननंबर्ड लिस्ट है, बुलेटेड लिस्ट जिसको बोलते हैं, ये नंबर्ड लिस्ट है इसकी।
ठीक है। उसके बाद मैं अगर किसी चीज़ को कोटेशन के अंदर लेके आना चाहता हूँ तो मैं उसको कोटेशन, कोटेशन के अंदर भी लेके आ सकता हूँ। जस्ट रिमेंबर कोटेशन, ये देखें अब ये उसकी कोटेशन की तरह की चीज़ आ गई है। अच्छा, अब एक और बात, आप जिस भी पॉइंट के ऊपर लेके आएंगे वहाँ पर उसका जो भी, जो भी उसका आपकी शॉर्टकट कीज़ होगी वो WordPress खुद ब खुद ही आपको शो कर देगा। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर आएँ तो ये आपका लिंक्स इंसर्ट करने के लिए इस्तेमाल होता है। सपोज़ मैं इसके ऊपर एक लिंक इंसर्ट करना चाह रहा हूँ इसके ऊपर, तो जब भी इसके ऊपर कोई क्लिक करेगा तो मेरी ही कि अगर किसी सपोज़ मैं इसका लिंक दे देता हूँ यहाँ से उठा के, तो ये उसके ऊपर क्लिक कर जाएगा, ठीक है। ये लिंक बन गया है, जब भी कोई इसके ऊपर क्लिक करेगा इस लिंक के ऊपर तो वहाँ पर वही वाला article खुल जाएगा, ठीक है। You must visit Maldives. तो लिंक क्यों बनाने पड़ते हैं? लिंक बनाने के बहुत सारे रीजंस हैं। एक रीज़न तो ये है कि आपने इनर लिंक्स बनाने होते हैं। इनर लिंक्स बनाने का मकसद ये है कि वेबसाइट, आपकी वेबसाइट के ऊपर और, अ, ख़ासकर आपके ब्लॉग्स के ऊपर ट्रैफिक घूमे। आपने कोई एक ब्लॉग लिखा है, उस ब्लॉग के अंदर किसी दूसरे अपने, अपने ब्लॉग का लिंक दें, बात को ऐसे मोड़ें, ऐसे तोड़ें, बात को ऐसे सेटल्ड करें कि आप अपने ही किसी और ब्लॉग का उसको अंदर लिंक दे दें। तो इससे क्या होगा, आपके ही किसी और ब्लॉग के ऊपर ट्रैफिक मूव कर जाएगी, आपका पोर्टफोलियो बेटर होता जाएगा, ठीक है जी। इसके बाद हम ये इंसर्ट रीड मोर का टैग ऐड कर सकते हैं। सपोज that इसके बाद मैं यहाँ पर एक इंसर्ट रीड मोर का टैग ऐड करूँ तो उससे क्या होगा, अब इसके नीचे मैं जो कुछ भी लिखूंगा ये यहाँ पर एक लिंक में आ जाएगा। जब आप इसको पब्लिश करेंगे वो कंटिन्यू रीडिंग का लिंक होगा, ठीक है। अब मैं प्रीव्यू करता हूँ ज़रा कि मेरा article कैसा है, तो ये मेरा article शो हो रहा है आपको यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, अब ये देखें ये लिंक बन गया। वो कंटिन्यू रीडिंग वाला यहाँ पर शो इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि इसके नीचे इनफ डाटा है ही नहीं। इसके बाद हम इसको आगे लेके मूव करता हूँ, मैं आपको बाकी चीज़ें इसकी बताता हूँ। ये इसके फॉर्मेट्स हैं जिसको आप देख सकते हैं। टेक्स्ट की पैडिंग का फॉर्मेट है, ड्रॉप के बटन का फॉर्मेट, आप बटन्स भी इसमें लगा सकते हैं, उस बटन के अगेंस्ट कोई लिंक आप जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। ये है, अ, इसकी स्ट्राइक बनाने के लिए, अ, टेक्स्ट के मिड में स्ट्राइक के लिए, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल लाइन के लिए, ये देखें हॉरिजॉन्टल लाइन आ गई यहाँ पर, दस हॉरिजॉन्टल लाइन लगा लें बेशक। ये खूबसूरत बनाने के लिए, खूबसूरत बनाना ज़रूरी क्यों है? जितना ज़्यादा कैची होगा आपका article, यूज़र ज़्यादा से ज़्यादा उतनी ही देर आपकी वेबसाइट के ऊपर टिकने की कोशिश करेगा। यूज़र को इतना अच्छा लगेगा आपकी वेबसाइट पर रुकना और आपकी चीज़ों को पढ़ना, जब आप उसके लिए ईजी टू अंडरस्टैंड चीज़ों को बनाएंगे। सपोज that अगर वो किड से रिलेटेड article है तो आपने ऐसी टेक्स्ट का यूज़ करना है जो किड से रिलेटेड हो। और, अ, सपोज़ मैं इसको थोड़ा सा कलर यहाँ से कलर मैं चेंज कर सकता हूँ, मैं इसको थोड़ा सा कलर्ड कर दूंगा, ठीक है। कुछ चीज़ों को मैं हॉरिजॉन्टल लाइन में के ऊपर और अंदर लेके आऊँगा, कुछ चीज़ों को मैं अंडरलाइन कर दूंगा, ठीक है। ये सिंपल टेक्स्ट पेस्ट के लिए कुछ चीज़ों का मैं बैकग्राउंड भी लगा दूंगा। अ, इस टेक्स्ट का मैं कोई बैकग्राउंड लगाना चाह रहा हूँ तो ये मैं इसका बैकग्राउंड लगा सकता हूँ। इसके बाद <clears throat> क्लियर फॉर्मेटिंग, अगर कोई आपकी फॉर्मेटिंग ऑलरेडी चल रही है तो इसको क्लियर करने के लिए है। इसके बाद ये स्पेशल करेक्टर्स हैं, अगर आपको फार्मूला कुछ भी एप्सिलॉन not, कोई भी थीटा या कुछ इस तरह की चीज़ देना चाह रहे हैं तो वो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। ये तब होता है जब आप कोई भी साइंटिफिक या मैथमेटिक्स से रिलेटेड article लिख रहे हो या किसी रिसर्च के ऊपर लिख रहे हो, तो वो तब इनकी ज़रूरत पड़ सकती है, ठीक है, स्पेशल करेक्टर्स की। उसके बाद ये इंडेंटेशन, इंडेंट करते हैं हम ना, तो इंडेंट जब हम करेंगे तो ऐसे इंडेंट होगा। ये देखें, ये आगे जा रहा है। इंडेंट की ज़रूरत क्यों पेश आती है? सपोज जी ये मेरी वेबसाइट है, इसके ऊपर यहाँ पर कोई ऐड चल रही है लेफ्ट साइड पर, ठीक है। तो मैं समझ रहा हूँ कि मेरा ये वाला जो टेक्स्ट है ना, ये यूज़र ठीक तरह से पढ़ नहीं पाएगा, तो उसको ठीक तरह से पढ़ने के लिए ज़रूरी है कि इसको थोड़ा सा इंडेंट करके आगे ले जाऊँ। तो जब मैं इसको इंडेंट करके आगे लेके जाऊँगा तो मेरा खुद ब खुद ही थोड़ा सा आगे की तरफ इंडेंट हो चुका होगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें, ये आगे इंडेंट हो गया और अब ये वाज़ेह नज़र आ रहा है। तो इंडेंटेशन की इन मौक़ों पर ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। इसके अलावा ये इंडेंट को डिक्रीज़ करने के लिए, इंक्रीज़ करने के लिए कंट्रोल ज़ी की तरह काम करता है। ये वाला जो एरो है, सपोज़ आपने जो भी किया उसको वापस लेके जाने के लिए कंट्रोल ज़ी की तरह काम करता है। तो मोर और लेस हम कह सकते हैं कि अगर आप एम एस वर्ड के ऊपर काम कर चुके हैं तो WordPress के एडिटर के अंदर काम करना बहुत आसान है। अच्छा, अब जो बात मेन मैं आपको सिखाना चाह रहा हूँ, अगर आप फ्रेश ही हैं, बिल्कुल न्यू हैं, तो आपके लिए काम की चीज़ें हैं दो। फटाफट कामयाब होने के लिए या अपने article को ज़्यादा ज़बरदस्त बनाने के लिए, अपने पोर्टफोलियो को हेल्दी बनाने के लिए, जस्ट रिमेंबर आपकी SEO settings completely green होनी चाहिए। नंबर टू, आपकी हेडिंग SEO फ्रेंडली होनी चाहिए। SEO friendly, search engine optimized headings कैसे बनेगी, तो ये एक एक्सटेंशन है जिसके ऊपर एक पूरी मेरी वीडियो मिल जाएगी आपको, आ, उसका भी लिंक मैं नीचे दूंगा कमेंट के अंदर। ये मेरी एक एक्सटेंशन है, अगर मैं इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करूं तो ये सपोज मुझे साइन इन करना पड़ेगा यहाँ पर। मैंने उस वीडियो के अंदर इसको कम्प्लीटली साइन इन करके आपको बताया है। तो ये आपकी हेडिंग का स्कोर बताएगा, आपकी हेडिंग का स्कोर बताएगा, आपकी हेडिंग का स्कोर क्या है। जितना बेटर स्कोर होगा उतना अच्छा चांसेस हैं कि गूगल रिजल्ट के अंदर आपको टॉप पर दिखाएगा, यहाँ पर टॉप पे दिखाएगा। और अगर आप टॉप पे होंगे, जस्ट जस्ट रिमेंबर, अगर आप टॉप पे होंगे तो तब ही आपके article के ऊपर ट्रैफिक आएगी। सो, अब मैं भी यहाँ पर हूँ और मुझे लग रहा है कि मेरा काम अभी ख़त्म तो हुआ नहीं है, तो मैं अपने काम को ख़त्म करने से पहले इसको सेव एज ड्राफ्ट कर सकता हूँ और अपने ही सेव एज ड्राफ्ट की हुई चीज़ को बाद में मैं चेक कर सकता हूँ। इस पर क्लिक करूँगा तो ये सेव एज ड्राफ्ट हो जाएगा और अगर मैं बाद में चेक करूँगा तो ड्राफ्ट्स के अंदर मुझे मेरा article पड़ा मिल जाएगा। सपोज़ मैं आल पोस्ट्स के अंदर आता हूँ तो ये है मेरा ड्राफ्ट, ठीक है। मैंने ऐसा किया, मैं एक article तीन दिन में लिखता हूँ भाई, उसके लिए मुझे रिसर्च की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आप रिसर्च कर रहे हैं तो आपको article के अंदर ऐसा होगा, आप रिसर्च कर रहे हैं तो रिसर्च करते हुए आपको दो से तीन दिन भी लग सकते हैं, ठीक है। तो आप आएँ, अपना डाटा article जो है, article से रिलेटेड डाटा उसको WordPress के एडिटर में लिखें और इसको as a save as a draft कर दें। और अगर आप दोबारा इस पर काम करना चाह रहे हैं तो सिंपल एडिट करें, सारा कुछ वैसे का वैसे ही आ जाएगा। लें जनाब, अब हुआ ऐसा है कि आपका article है कंप्लीट, तो अब हम क्या करें, article को कंप्लीट करने के बाद ज़रूरी है इसके लिए एक featured image देना। What is feature image? भैया ये तो बताया ही नहीं। Featured image है ये।
<clears throat> ये है featured image जो यहाँ पर शो हो रही है, ये सारी की सारी featured image हैं। Featured image आपकी जितनी ज़्यादा कैची होगी उतना ज़्यादा चांसेस हैं आपके article को पढ़े जाने के, ठीक है, उतना ज़्यादा चांसेस हैं आपके article के ऊपर क्लिक करने के। सपोज that ये देखिए, ये किसी डील के बारे में लिखा है और इसके अंदर बड़ी खूबसूरती के साथ इंग्लैंड का परचम जो है उसको कुछ पुरानी मतलब <clears throat> हिस्टोरिक दिखाया गया है। हिस्टोरिक से मुराद ये है कि उसको थोड़ा सा पुराना दिखाया गया है, तो मतलब ये कि कुछ हिस्टोरिक होने वाला है या हो चुका था जिसके बारे में ये बात है। तो ब्रेक्सिट डील की इसके बारे में बात की है, तो ये एक अच्छा featured image है। Featured image को डालना कैसे आपने, ठीक है, आपने featured image को यहाँ से डालना है। ये देखिए, ये featured image आप इसके ऊपर सिंपल सेट करेंगे और यहाँ से अपलोड करेंगे और अपनी कोई भी featured image यहाँ पर इंसर्ट करेंगे और ओके करेंगे और आपकी featured image सेलेक्ट हो जाएगी। हाँ जी, इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, फीचर वीडियो भी डाल सकते हैं, लेकिन याद रखें वीडियो डालेंगे तो वीडियो जो है वो उससे होगा क्या, कभी कभार जो article पढ़ने वाला है उसका नेट स्लो हो सकता है। अगर तो उसका नेट स्लो है तो वीडियो चलने में देर लगेगी, अगर वीडियो चलने में देर लगेगी तो भाई इतना टाइम किसके पास है कि आपके article के ऊपर बैठा रहे, वो तो स्किप करके फटाफट आगे निकल जाएगा। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप फीचर इमेजेस का यूज़ करें इंस्टेड ऑफ वीडियोज़। हाँ जी, इसके बाद हम चलते हैं ऊपर। ये जो है ये पोस्ट का टेम्पलेट है, ये वेबसाइट की थीम के साथ आता है, ये एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल की चीज़ है, इसका लिखने से लेना देना नहीं है। अगर आप राइटर हैं तो आपको इन चीज़ों में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप अपना मेन फोकस सारे का सारा आपकी राइटिंग की क्वालिटी पे रखिए। ये हैं जी वो tags. No what is tag? Tag है ये, मैं यहाँ पर लिखता हूँ what is this, no my tag is what is this. तो आपके article को यूज़र क्या-क्या लिख के सर्च कर सकता है या क्या-क्या लिखे तो आपका article आए, ये है वो टैग जो आपने यहाँ पे इंसर्ट करना है। आपके टैग पाँच छः भी हो सकते हैं, ठीक है। आपने एक टैग इंसर्ट किया, कॉमा दे के दूसरा टैग इंसर्ट करें, कॉमा दे के तीसरा टैग इंसर्ट करें, ठीक है। आपने टैग्स लाजमी देने हैं क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि जैसे आप सोचते हैं यूज़र वैसे सोचे। आपने यहाँ लिखा बेस्ट पाकिस्तानी या बेस्ट एशियन फूड, भाई ज़रूरी तो नहीं है कि यूज़र भी यही सर्च करे। यूज़र कर सकता है I want to eat best Asian food, तो ठीक है, आपने इसको भी उठा के टैग में डाल देना है। ऐसे पाँच छः चीज़ें जो आपको लगता है कि यूज़र पूछ सकता है, कर सकता है, उसको आपने टैग में लाजमी एंटर कर देना है। तो होगा क्या, <clears throat> जो आपके टैग्स हैं ये देखें, I want to eat best Asian food, ये मेरा टैग आ गया। पाँच छः टैग्स को यहाँ पर लाजमी लिखें। एक टैग मैं ये बना देता हूँ, कॉमे से एक टैग ये बना देता हूँ, कॉमे से एक टैग ये बना देता हूँ और इनको मैं ऐड कर देता हूँ तो ये मेरे टैग्स बन जाएंगे। पाँच छः टैग्स लाजमी लिखें ताकि आपके एक article तक पहुंचने के लिए एक से ज़्यादा दरवाजे बन जाएं, मोर देन वन डोर्स, ठीक है। गूगल आपके, आप तक पहुंचाने के लिए एक से ज़्यादा दरवाजे अगर आपके मकान में होंगे, आपके घर में एक से ज़्यादा दरवाजे होंगे, तो ज़्यादा चांसेस हैं लोगों के अंदर आने के इंस्टेड ऑफ वन डोर। तो आपको यहाँ पर टैग्स अच्छे रखने हैं, कैची रखने हैं और आपने यूज़र के एंड से सोचना है कि यूज़र यहाँ पर क्या ऐड कर सकता है, ठीक है। तो अगर हम दोबारा एक हेल्दी सा रिव्यू लें तो हम देखते हैं कि हमें सबसे पहले यहाँ पर एक अपना टाइटल देना होगा। वो टाइटल जो है वो हमें अच्छा कैसे मिलेगा, ये हेडिंग हमें अच्छी कैसे मिलेगी, इसके लिए हमें इस प्लगइन का यूज़ करना होगा। इस प्लगइन को यूज़ कैसे करना है इसका लिंक आपको कमेंट में मिल जाएगा। उसके बाद आपको अपना article यहाँ पर तसल्ली से लिखना है, हेडिंग्स का यूज़ करना है, चीज़ों को क्वेश्चंस में डिवाइड करना है। और उसके क्वेश्चंस में डिवाइड करना से क्या मुराद है, ये एक स्टडी है कि यूज़र ज़्यादा क्वेश्चन आंसर्स को पसंद करता है, बजाय ये कि आप एक बोरिंग सा लंबा सा article लिखें, अपने article को तोड़ें, छोटे छोटे क्वेश्चंस में, छोटे छोटे पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दें, ठीक है। उसके बाद आपने जो उसके बाद वाला काम करना है वो अपनी योस्ट की जो प्लगइन है इसकी, इसको खुश करना है, इसको ग्रीन करना है किसी भी तरह से। इसको कैसे ग्रीन करना है वो मैंने आपको बताया है एक सेपरेट वीडियो के अंदर, उस सेपरेट वीडियो का लिंक भी मैं दे रहा हूँ, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है और हेडिंग वाला लिंक आपको कमेंट्स में मिलेगा, ठीक है। तो आप उसके ऊपर क्लिक करके वो वीडियोस को पूरा देखें, तसल्ली से देखें और बात ज़हन में रखें, मुमकिन है एक वीडियो से आपकी तसल्ली ना हो और आपको दोबारा इसके बारे में जानने का शौक़ पैदा हो या आप इसको मज़ीद जानना चाहें तो feel free to ask, comment में आप मैसेज कीजिए मुझे, मैं आपको उसके बारे में उसी वक्त इन डिटेल बताऊंगा, ठीक है। या अगर वीडियो भी बनानी पड़ी तो मैं आपको एज ए वीडियो भी बताऊंगा, उसमें वीडियो बना के बता दूंगा कि भाई ये चीज़ें ऐसे होंगी, प्रैक्टिकल करके दिखा दूंगा आपको मैं, ठीक है। ये करने के बाद आपने क्या करना है, अपनी कैटेगरी लाजमी सेलेक्ट करनी है, इसको नहीं छोड़ना वरना ये अनकैटेगराइज्ड आर्टिकल्स में चला जाएगा। उसके बाद आपने टैग्स को लाजमी देना है और आपने एक अच्छी सी featured image लाजमी सेट करनी है। तो अगर मैं इसको पॉइंट्स बनाऊं, <clears throat> सॉरी, अगर मैं इसको इन पॉइंट्स यहाँ पर बनाऊं तो मेरे पॉइंट्स क्या बनेंगे। सबसे पहला मेरा पॉइंट बनेगा जो मुझे यहाँ पर बनाना है, फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा पॉइंट बनेगा एक अच्छी सी हेडिंग SEO फ्रेंडली, ताकि वो हेडिंग इतनी कैची हो कि गूगल फटाफट जंप करवा दे मेरे article के ऊपर। दूसरा पॉइंट, अच्छा इसके लिए ग्रामरली को भी यूज़ करें। ग्रामरली एक प्लगइन है, इसकी वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। इनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में देने का मकसद ये है ताकि ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो और आप उन वीडियोस के देखें और आप उकता ना जाएं एक ही तरह की चीज़ देख देख के, ठीक है। तो इसके बाद आपने क्या करना है, अच्छा वो ग्रामरली जो करती क्या है वो आपके ग्रामर्स और स्पेलिंग्स की मिस्टेक्स को निकालती है। जिस तरह देखें मैंने SEO लिखा है तो मुझसे कहेगा कि भाई SEO चूँकि एक प्रॉपर नाउन है तो इसको ऐसे करो, तो मैं सिंपल क्लिक करूँगा, ये नीचे वीडियो में पड़ा है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है बिल्कुल, आप इसको लाजमी इंस्टॉल करें। इसके बाद हम क्या करेंगे, अपना article लिखेंगे।
फ्रेंडली मैनर में, मैनर्स में, ठीक है, जिसमें हेडिंग्स का इस्तेमाल और article ब्रेकिंग करेंगे हम, अंदर चीज़ें मुख्तलिफ यूज़ करेंगे, टेक्स्ट को कलर करेंगे, बैकग्राउंड टेक्स्ट, बैकग्राउंड कलर्स को ऐड करेंगे। इसके बाद हम कैटेगरी भी, कैटेगरी बल्कि शुरू में ही आप सेलेक्ट कर सकते हैं, कैटेगराइज करेंगे, ठीक है, आप एक सिलेक्ट कैटेगरीज, ठीक है। इसके बाद आपने क्या करना है, सिलेक्ट टैग्स और देन featured image लाजमी, ये वो बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है। और फर्स्ट, और ये लाजमी योस्ट चाचू को खुश करना है, योस्ट की प्लगइन को खुश करना है, को हैप्पी करें। कैसे करेंगे, वो यहाँ पर दोनों ग्रीन होंगे, सारे पॉइंट्स इसके ग्रीन हो जाएंगे, तो आपको लगे, पता लग जाएगा कि मेरा article इस काबिल है कि गूगल उसको फ़ौरन से एक्सेप्ट करके अपने पास ले ले, ठीक है। तो इसके बाद जब आपको लगे कि आपका article इस काबिल है तो इसको एक दफ़ा रीड भी करें। पेपर्स देने के बाद, पेपर देने के बाद बड़े बूढ़े क्या कहते थे, पेपर देने के बाद उसको रिवाइज़ खुद करना चाहिए ताकि आप अपनी गलतियाँ निकाल सकें। पेपर देने के बाद, आई मीन article लिखने के बाद, you should have some preview yourself, ठीक है। आप उसको प्रीव्यू करें खुद से, यार इसमें ये चीज़ें मुझे लग रहा है कि अच्छी नहीं हैं, ये चीज़ें लग रहा है इसमें ऐड हो सकती थी, ठीक है। जब आप उसको खुद से ऐड करेंगे, खुद से रिव्यू करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी गलतियाँ आप निकालेंगे। ये सारी ऑप्शंस का यूज़ करें, ऐड मीडिया से मीडिया को ऐड करें, अच्छी इमेजेस, कैची इमेजेस, और उनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। Featured image अच्छी दें, कैची सी Featured image होनी चाहिए आपकी, टैग्स आपके रेलिवेंट होने चाहिए, और लास्ट बात, अपने article को लाइव रखें। आई मीन टू से कि article के ऊपर तीन चार पाँच छः दिन के बाद, एक दो हफ्ते के बाद अपने ही article को खोलें और उसमें को थोड़ा बहुत चेंज लाजमी किया करें। इससे गूगल को लगता है कि भाई इसके सर पे माँ बाप मौजूद हैं अभी तक इस article के और इसको छोड़ा नहीं है। और यकीन करें अगर आप ऐसा करेंगे हंड्रेड परसेंट ट्रैफिक आपके article के ऊपर आएगी। अल्टीमेटली सारा कुछ करने के बाद what you have to do, या तो मूव टू बिन कर दें, लेकिन ये ना करना भाई इतनी मेहनत की है इसको मूव टू बिन क्यों करना है, डिलीट क्यों करना है, you have to publish it, ठीक है। तो आप इसको पब्लिश कर देंगे और सिंपल आपका article पब्लिश हो जाएगा। सो, इस वीडियो के अंदर कुछ गलतियां हो सकती हैं, लेकिन उसके बावजूद मुझे उम्मीद है कि इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ऐसी भी थी जिसका आपको पहले नहीं पता था। सो लाइक लाजमी करें इसको और कोशिश करें कि नए राइटर्स के साथ इसको शेयर भी लाजमी करें, ठीक है। तो जो चीज़ें इसमें इस्तेमाल होंगी, जैसे ये हेडिंग, ग्रामरली और योस्ट, इन तीनों के वीडियोस का लिंक मैं इसकी डिस्क्रिप्शन में और कुछ लिंक्स कमेंट्स में दे दूंगा। Thank you very much.